वो अलग ही है, बिल्ड कॉलिटी जो है, वो नो डाउट एक अपर नेवल की यूज की गई है, चलने में स्कूडर बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही स्मूध है, अभी मैं हूँ स्पोर्ट्स मोड में, अगर एक मैं एक जामपल दिखा हूँ आपको स्पोर्ट्स मोड का, तो कैमरा थोड़ी सी दूर लेके जाओ, और मैं आपको एक यहां से थोड़ा सा एक्जामपल दिखाना चाहता हूँ कि यह कि इतनी जल्दी उट सकता है, यहां से स्टार्ट करते हैं, 3, 2, 1, और हम अभी कंट्रोल एरिया के इंदर हैं, इसलिए हमें हेलमेट वगारे की कोई जवत मिया लेकिन स्कूटर का जो पिक अप है, वो नो डौर बहुत ही अच्छा है, अभी मैं बहुत दूर हूँ कैमरे से और इसका अप्चक करने वाले हैं, हम पिक अप तो यह देख रहा हू स्पोर्ट मोड पर हूम है, और वाव, यह हो गया है कुछ अनुखी सी चीज़, इंडिया में जो टेंपरेचर है वो बढ़ता जा रहा है, 43, 44 का सब्स भी और है को जगव हो पे, तो क्या हूँ है, जो एलेक्रिस कूटर से बैट्री हो दोती है, उसमें हीट जन्रेट होग कर देते हैं, फिर बैटरी को ओपन करेंगे, यहां से देखिए, बैटरी मैंने यहां से बाहर निकाल लिए, क्योंकि रिमूवबल बैटरी है, आप इसको कहीं भी लिजा के चार्ज कर सकते हैं, तो यह बैटरी जो है, इतनी बड़ी बैटरी है, इस से क्या होता ही, जो बै कर देखिए, तो यह जो स्कूटर है, यह पेटेंटी डिजाइन है, इसी कंपनी का, कंपनी जो है, आर इंडी कर रही है, नहीं नी चीज़े लेके आ रही है, अभी जब यह स्कूटर लॉंच होगा, जो इसका प्रोड़क्शन मॉडल होगा, उसमें हमें इससे भी जादा देखने को मिल सकते हैं, काफी प्रोमिनेंट स्कूटर मुझे यह लगा, और फ्यूचर डेस्टिक डिजाइन है, इसलिए मेरा फर्स्ता आप लोगों को इसके बारे में थोड़ी सी इंसोमिशन देना, अभी जब यह स्कूटर लॉंच हो जाएगा, तब यह लॉंच होने क इसके बाद इसके मेरा क्या के फीचर आने वाले हैं नए और यह किस टाइप से हमारी इंडियन मार्केट को चेंज करने वाला है, वो देखने वाली बात है, तो इस नेक्स वीडियो में मिलने वाले हैं किसी स्कूटर की